किर्शी कानुनों को रद कराय जाने को लेकर दिल्ली के बार्डरों पर बैठे किसानों की कोरोना जांच और वैक्सिनेशन के लिए जहां सरकार ने संबंधित प्रशासन को आदेश दिये हैं वहीं आंदुलन रत किसानों ने भी इनी आदेशों पर अपना दो टूक जवाब देते हुए इस पश्ट कहा है कि वो किसी भी सूरत में ना तो कोरोना की जांच कराएंगे और ना ही वैक्सिनेशन लगवाएंगे बता दे कि बुधवार को किसानों ने बहादुर गड़ के पकोड़ा चौक पर गदर पार्टी के स्थापना दिवस मनाये था इसी दोरान ही मीडिया के रूबर हुए भारतिय किसान यूनियन उग्राहा के नेता ने कहा कि कोरोना एक आम बिमारी है किसान जब भी बिमार हुआ है तो वो बूटी लेने से ही ठीक हो जाता है लेकिन सरकार किसानों की चिंता ना करे क्योंकि किसानों की देखभाल के लिए पंजाब और हरण के डॉक्र मौजूद है जो की पूरी तरह से किसानों की सेहत का ध्यान रख रहे हैं सरकार को अगर चिंता करनी है तो सरकार किरशी संबंधित काले कानून रद करे तब ही माना जाएगा कि सरकार किसानों की सची ही तैशी है एस बिमारी नों लोग समझ चुके ने के जो जी बिमारी है खंग दी जखाम दी शाती दी फैक्षन दी ए चोटी बिमारी है नाल दी नाल जे कोई बिमार भी हंदा ता दवाई बुटी लिया के ठीक हो सकता है कोई डर नाली गल नी है ए सिर्फ दोलन नों फिक्का पॉण बास्ते सरकारां दे भ्यानने ए लोकडाउन दा परचार है ए लोकडाउन बारे सरकारा नों जेदो सी कोश्टे यावी एस लोकडाउन नाल किन्नी के गिंटती है जेड़ी काटगी सानु अंकड़ता जारी करन पहला भी ऐस देश देबिचेना ने लोकडाउन लाया सी सानु जद सतनता सही वी ओदों जेड़ी करोना नाल किन्नी मोत दर हुई ओद्धू पहला जदो ए करोना बिमारी नी सी ओद्धू पहला लोका नी किन्नी मोत हुई तेना कोड़े कोई ठोस भूत नी है ए राज कर बता दें कि इस दोरन किसान नेता ने ये भी कहा कि बेशक सरकार लॉक्डाउन लगा कर देख ले लॉक्डाउन से कोई फायदा होने वारा नहीं है किसान नेताउन ने इस मौके पर दावा किया कि दिल्ली के सभी मोर्चों पर आप किसानों की भारित आदाद बढ़ने वाली है जजजर से जगवी प्राजियान की रिपोर्ट